साथियो नमस्कार मैं हूँ एड़ वगर सोग चोदरी साथियो पिछले बार एक वीडियो डाला था रशिया से रिलेटेड आलेंगे मैं पांसाथ वीडियो और भी डाल चुका हूँ क्यूंकि रशिया से रिलेटेड इंक्वारी ज्यादा अज़त अभी ट्रेंड कौन सा चल वीजा लग चुका है वरक पर्मिट वीजा वीजिट वीजा भी आसान थोड़ी होता है असे पर्मिट तो बड़ी बात होती है देखिए मैं कुछ चीजें आपको बताने वाला हूँ जेन्वेन चीजें हैं इस तरह से फ्रोसेस फोलो करते हो तो आप इलिजिबल अगर हो वीजा के लिए तो आप ये वीजा ले सकते हो इसमें किसी एजेंट का प्रोसेस मैं नहीं बताऊंगा कि आप अजेंट के तुरू किस तरह से अगर आप पड़े लिखे बंदे हो आपको नोलेज है आपको इस्टे बाइस से चलने का तरीका आता है तो आप ये वीजा असी कर सकते हो एजेंड तो भाई दो तिन लाग रुपे मार लेते हैं लेकिन ये वीजा अंडर वन लेख आपका काम हो सकता है चलिए इससे related कुछ बाते मैं बता दूँ हो सकता है आप रसिया से related किसे एजेंड के किसी ओफिस के तुरू किसी कंपनी के तुरू किसी भी दोस्त कोई भी इन्विटेशन इन्विटेस्टर के तवारा आप अगर ट्राई करते हो तो कौन सी चीजें आप फॉलो करोगे तो आपको वीजा मिलने में आसानी हो जाएगी तो इससे पहले रेकिविस्ट करूंगा सा अगर आप रसिया का जोब अपलाई करना चाते हैं या आप अपलाई करने की सोच रहे हैं तो पहले तो बता दू सातियों कि वीजा रसिया का लगता कैसे है कुछ पॉइंट माइंड में आता है अगर वीजा कैसे लगा है फिर वीजा का समय क्या होता है कंडिशन क्या होती इस तरह इस topic पर तीन चार topic पर आप कुछ बाते मैं आप लोगों साथ share करूंगा तो साथी मैं बता दू वीजा अगर आपके मैंने क्यों सुना आता होगा वीजा कैसे लगता है तो वीजा के लिए तो आपको बता है process होता है process के दोहरा वीजा का जो company की या पिर जिस country में आ उसके process follow करने पड़ते हैं अगर वह process पर आप complete हो जाते हो जैसे बैंक में आप लोन लेते हो तो लोन ने लिए लिए पेंक कुछ profile मांगती है आपकी file complete अगर आप कर देते हो और उस loan के लाइक आप हो तो आपको loan मिल जाता है simple सी बात है तो लोग पैसा दे देते हैं guarantee पे तो फिर visa तो मिल जाए same condition होती है ठीक है अब समय visa की बात करें तो साथ का work permit visa साथ हो तीन साल का होता है यह आपके लिए important बात है अगर आप रशिया permit visa में जा रहे हैं और company के थुरूँ आपका काम हो रहा है तो तीन साल का work permit आपका visa रहेगा यह आपके लिए जानना बहु होता है लेकिन आपको यह बताया जाता है कि यह आपका work permit visa है लेकिन वह गलत है थ्री यहर्स का आपका visa passport में लगा है तो work permit है अगर आप one year का लग रहा है तो यह मान के चलिए कि वह आपका business visa है business visa में लिखा आता है इसमें duration time या stay time थ्री मन्थ लिखा होता है 3 मैने के अराम से मिल जाता है क्योंकि रसिया और इंडियन केंडी जो friendly system है ना इनका तो असानी से visa मिल जाता है सबसे पहले आपके पास passport होना जरूरी है आपको सबको पता है आपके पास photo passport ठीक साथी उसके बाद आपकी बीमा होने जरूरी है बीमा अगर आप जब भी apply करोगे तो बीमा चीहेगी आपको बीमा के बिना कुछ नहीं होने वाला आपकी बासा मैं चीज क्या आती है अगर आपको रसियन लेंगवेज लिखनी और पढ़नी आती है तो वीजा असानी से मिल जाता है ठीक है क्योंकि रसिया का बीजा आजेंट के थूरू वह इतना आसान नहीं ह होता अगर आप direct company के थुरू apply करना चाहते हो तो company के थुरू आपको एक invitation letter लेना होता है invitation letter का मतलब होता है कि company आपको बुला रही है अपने काम के परती वो आपको work permit विजा दे रही है समझ गए बात को तो इसलिए company चाहती है कि आपको Russian language लिखनी और पढ़नी आती है तो बहुत best है English भी English तो आनी है आनी चाहिए वहां की local वासा भी आपको आनी चाहिए ताकि आपका विजा आराम से लग जाए ठीक है साथियो invitation का मैंने बता दिया Russia में invitation का बहुत बड़ा रोल है चे आप विजिट में हो चे आप बिजनस विजा में हो बिजनस विजा में भी चीएगा work permit विजा में भी invitation लेटर होना ज़रूरी यानी कौन सी company आपको response कर रही है इसका मतलब यह होता है इसके मैंने एक वीडियो डाला भी है उस पर भी आप जनकरी ले सकते हैं playlist में आपको वीडियो मिल जाएगा time की बात करें तो साथ यू सम्तिंग डेट दो महने का process होता है ठीक है यह process में without present आपको बता रहा हूं online आप company में online करोगे तो यह इस तरह से आपका बंद सकता है काम अगर आप eligible हो तो यह जनकरी मैंने आपको सिरफ आपके थुरू दी है अगर आप directly कहीं पर भी apply कर रहे हो या फिर visit में भी कई बार क्या होता है आपको इन्विटेशन लेटर भेज देती है उससे आपको वीजा processing में आसानी हो जाती है उसमें company की guarantee होती है तो फिर वीजा आराम से मिल जाता है सत्यों मैंने कोशिस करिए सिरफ आपको बताने के लिए कि रस्या का work permit वीजा लेते हैं तो company के दवरा क्या process होता है योप आपको वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर करने के साथ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले साथ में बेल आइकन का बटन दबा दे ताकि हर रोज इसी टोपिक पर सही जानकरी motivation आपको मिलते रहें जाहीं दूवन देमात्र